नमस्कार, welcome to Accurate Yoga. तो दोस्तों, जैसा कि आपको दिख रहा है, मैंने एक वेबसाइट ओपन की हुई है U G C net dot N T A dot nic dot in. इस वेबसाइट पर आपको जाना है और यहाँ पर अभी अभी जस्ट जो है लेटेस्ट आंसर की रिलीज हुई है। आंसर की चैलेंज के साथ में आई है। 25 मार्च से पहले पहले आप चैलेंज कर सकते हैं। आपके पास ऑप्शन है कि आपको लगता है कि कोई क्वेश्चन UGC ने आंसर गलत दे दिया है, उसका सही उत्तर करना चाहे तो आप दे सकते हैं। तो आपको अपना क्वेश्चन पेपर कैसे डाउनलोड करना है उसके बारे में मैं बता रहा हूं। सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप चाहे अपने क्वेश्चन पेपर का मिलान करें या न मिलान करें, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे सोचते हैं कि नहीं मैं तो डायरेक्ट रिजल्ट देखूंगा, अभी मिलान नहीं करूंगा। तो ये रिस्पॉन्स शीट जो है वो जरूर डाउनलोड कर ले ताकि नेक्स्ट टाइम में आपके काम आए कि आपकी गलतियां आपको पता चले कि मैंने कितनी गलतियां की है और कितनी नहीं की है। तो उसके लिए अपनी रिस्पॉन्स शीट जो है जरूर डाउनलोड कर ले। यहाँ पर साफ सबसे नीचे जाएंगे पेज पर तो आंसर की चैलेंज ये वर्ड लिखा मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर आंसर की चैलेंज में जाएंगे तो आपसे पूछेगा नए पेज पर जाने के लिए, ओके करेंगे तो आपको नए पेज पर ओपन किया जाएगा। यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन है, एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड याद है तो इस तरीके को फॉलो करें, अदरवाइज एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ याद है तो उस तरीके को यूज करके आप आगे बढ़ सकते हैं। जैसे application number and date of birth के सारे भी आप आगे जा सकते हैं। तो यहाँ पर आपके सामने जो डिटेल दी गई है उसमें आप डिटेल फिल करेंगे, एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ। यहाँ पर आप अपना एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे और नीचे सिक्योरिटी पिन आपके एक इमेज बन के आएगी, वो अलग-अलग होगी आपके लिए, तो उसको आप एंटर सिक्योरिटी पिन की जगह पर आप फिल कर देंगे और साइन इन करेंगे। जब आप साइन इन करेंगे तो आपके सामने इस तरीके की विंडो शो होगी और उसमें आप सबसे नीचे जाएंगे। सबसे नीचे जब जाएंगे, सबसे नीचे जाएंगे तो आपको क्लिक और व्यू चैलेंज लिखा आएगा। अगर आप चैलेंज करना चाहते हैं तो, अगर आप अपना क्वेश्चन पेपर देखना चाहते हैं तो जैसे व्यू क्वेश्चन पेपर लिखा आएगा तो Yoga जो था Yoga पर आप क्लिक करेंगे और इस तरीके से ओके करके आप ओपन कर सकते हैं अपने पेपर को। तो आप जब ओपन करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार की विंडो शो होगी जिसमें आपका क्वेश्चन पेपर आपने क्या किया था। यहाँ पर थोड़ी सी देर के लिए आप रुक जाएंगे क्योंकि ऊपर देखिए ये डॉट जो है हिल रहा है, तो जब तक नहीं मूव रुकता नहीं है तब तक आप रुक जाएंगे और इस पेज को पूरा दो एक दो मिनट के लिए रुक जाएंगे तभी आपका पूरा दिखेगा, अदरवाइज आपका पेज पूरा नहीं दिखेगा, बीच बीच में से कुछ चीजें गायब हो सकती है। तो जैसे ये पेज जो है मुझे पूरा दिख गया है, एक एक पेज मुझे दिख गया है, तो इस पर जो जाकर के सबसे ऊपर जो है आपको एक प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा, तो आप जो है इस पेज को प्रिंट कर सकते हैं। यहाँ पर प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा, आप प्रिंट कर लेंगे इसको। हो सकता है आपका पेज शायद नेटवर्क कम होने के कारण थोड़े से दो तीन मिनट ज्यादा ले लेवे, तो आप रुकें और रुकने के बाद में इस पर प्रिंट पर क्लिक करेंगे तो आपका प्रिंट आप करके अपने पास पीडीएफ को सेव करके रख लेंगे। पीडीएफ सेव करना बहुत जरूरी है, इन फ्यूचर आपको याद रहे, समझ रहे कि मैंने क्या गलतियां की है या क्या नहीं की है, उसके लिए आप पीडीएफ जरूर सेव करके रखें अपने पास।
पीडीएफ सेव होने में टाइम लगेगा, उसके लिए आप वेट करें। नेटवर्क जैसा होगा उसी हिसाब से आपकी पीडीएफ सेव होगी। और ध्यान रखें एक एक क्वेश्चन आपका सेव हो जाए। और यहाँ पर देखो आपने क्या आंसर सेलेक्ट किया था इस प्रश्न का, वो सारे के सारी चीजें दी हुई है। जैसे ताम योगम इति मन्यते स्थिरम इंद्रिय धारणम, यह परिभाषा कहाँ की है, तो नीचे ऑप्शन चार थे, चारों में से देख रखा है कि आपने क्या सेलेक्ट किया था, कि कैंडिडेट ने क्या सेलेक्ट किया था। तो ये यहाँ जैसे कैंडिडेट ने दो आंसर टिक किया था, तो इस प्रकार से आपने क्या सेलेक्ट किया वो आपको पता होगा, और UGC ने क्या सेलेक्ट किया उसके लिए आपको अलग से आंसर की देखनी होगी। तो उसके लिए मैं आपको फिर से दिखाता हूं, जहां से हमने साइन इन किया था जिस पेज पर, वहीं पर सबसे नीचे देखेंगे click to view challenge answer key, यहां पर जाएंगे आंसर की देखने के लिए। तो आंसर की आपके सामने ये इस प्रकार से दिखेगी कि आपकी जो आंसर की है वो आपके सामने दी हुई है। तो यहाँ पर UGC ने जो आंसर क्वेश्चन आपका जो होना चाहिए था, सपोज कीजिए कोई भी क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है सपोज, इस क्वेश्चन का ये कोड है इलेवन फोर टाइम्स जीरो और वन, ये कोड है क्वेश्चन का। तो क्वेश्चन का कोड जो है ये रहा, ये पहला क्वेश्चन, और इसका करेक्ट आंसर UGC ने जो किया है फाइव डबल जीरो थ्री। तो आप अपने आप यहाँ मिला सकते हैं कि फाइव डबल जीरो थ्री कौन सा था, ऑप्शन नंबर तीन, जबकि कैंडिडेट ने दो दिया, इट मीन्स ये कैंडिडेट का ये क्वेश्चन जो है गलत हो गया है। तो इस प्रकार आपको अपने जो है क्वेश्चन आंसर मिलान करने हैं। और यदि आपको यहाँ पर कोई गलत आंसर लगता है कि इसका कुछ आंसर और होना चाहिए था, बट मेरे अकॉर्डिंग जो है ये उत्तर दिया गया, UGC ने गलत उत्तर दे दिया है, तो आप इनके थ्रू टिक करके जो है आगे जाकर के अपने जो है आप क्लेम कर सकते हैं। आगे आपको फीस वगैरह का प्रोसीजर करना होगा, उसके लिए वीडियो का इंतजार करिए। अदरवाइज आप थोड़ा सा टेक्नोलॉजी को जानते हैं तो अपने आप आप जो है क्लेम कर सकते हैं। ध्यान रहे 25 तारीख लास्ट है, उससे पहले पहले आपको क्लेम करना है, दो ही दिन का टाइम दिया है। अगर आपको कोई क्वेश्चन गलत लगता है तो आप जल्दी से क्लेम करें। और यदि आपको अपना क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने में कठिनाई हो रही है सब कुछ देखने के बावजूद भी, तो आप तो आप अपना एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ ये दोनों हमें व्हाट्सएप कर देवें, हम आपको खुद डाउनलोड करके दे देंगे। ये बहुत जरूरी है आपको एप्लीकेशन नंबर और आपका डेट ऑफ बर्थ, जिससे आपकी जो क्वेश्चन पेपर का response शीट है वह डाउनलोड हो सके। और आप अपना response शीट जरूर डाउनलोड कर लो, बेशक आप उसको मिलाएं या न मिलाएं फाइनल आंसर के साथ में, फिर भी response शीट जरूर डाउनलोड करके रखें, क्योंकि आपका जो रिजल्ट आएगा, अच्छा आए या बुरा आए, उसमें आगे की स्ट्रेटजी के लिए आपको ध्यान रखना होगा कि आपकी गलतियां कौन सी की हैं और कौन सी गलतियां आपको नहीं करनी है। उसके लिए response शीट डाउनलोड करना बहुत आवश्यक है। तो जल्दी से 25 तारीख लास्ट डेट है, 25 तारीख के बाद में आपकी response शीट आपसे डाउनलोड नहीं होगी, उससे पहले पहले response शीट डाउनलोड कर लेवें। So thank you to all, धन्यवाद आप सभी का, थैंक यू सो मच।